विश्वली नया बर्सको भविय स्वागत गर दै आतिस बाजी को मज़ा ली रहदा 2022 को फेबररी देखिने बम बारी को सामना गरी रहे का युक्रेन हरूले यस बर्सको पनी नया बर्सको उच्छब मनवन पायनन बर्सको दिन पनी युक्रेनी आकास मा रूसी युद्धक बिमान हरू को कहर देखियो रूसले सोरवटा निके घातक बिमान हरूलाई युक्रेन मा आकरमड का लागी पठाय को सा आज़ पनी युक्रेन को एर डिफेंस सिस्टम रूसी मिसाइल हरुलाई निस्तेज पारने काम मा ब्यस्तर है कासन रुएटर्स ले सईने प्रसासन लाई उद्रेत करदाई यो जानकारी दिये को हो तना बड़ी रहदा युक्रेन को सेनाले पहिलाने हवाई अलर्ट जारी करदाई युक्रेनी हरुलाई रूसी आक्रमड बारे जानकारी गराये को थियो युक्रेन को बायुसेना का आनुसार रूसले नया बर्षको दिन सोंबर 35 वटा आक्रमड कारी ड्रोन बाट आक्रमड गरेको थियो अहिले भने बम बर्षक बिमान हरुका लागी युक्रेन मा अलर्ट जारी करियेको हो युक्रेनी बायुस सेनाले टेलिग्राम को माध्यम बाट चेतावनी दिदै भने को सा, ती छेत्रमा मिसाइल को खतरा सा, जहां हवाई अलर्ट जारी करिये को सा युक्रेनी अधिकारी हरु भन्छन, TU-95MS बिमान बाट रूषली क्रूज मिसाइल हरु प्रहार गरने खतरास हो, उनिहरु का अनुसार युक्रेनी आकास मा अहिले सोर वटा TU-95MS रोडनी तिक बम बर्सक हरु हावामा उडिद है का सन यस अगी युक्रेनी डिफेंस सिस्टम ले रूष द्वारा प्रहार गरिये का सबई 35 आक्रमड कारी ड्रोन हरु लाई, सफलता पुर्वक रोकेर नस्ट गरी दिये को थियू, यदपी ड्रोन लाई युक्रेनी नस्ट गरे पसी अहिले रूष ले नया रडनीती अपना आ जसका कारण यो स्तिती युक्रेन का लागी चीन ताजनक छो, युक्रेनी सेना को भनाई सकी अहिले युक्रेन मा रूष से सोर टीयू 95 एम एस रडनीतिक बंबर सक हरू तैनात गरिये का सन, जुन क्रूज मिसाइल हरू लाँच गरना का लागी तैर गरिये का हुन, युक् जुक्रेनी सहरहरूमा आक्रमड को नया लहर सुरूगरे को थियू, जस्मा उनाचालेस चना मारिये का थिये, टीयू 95 एम एस लाई नेटो को संसार मा वियर एच बी एए आर डैस एच और थात भालू नामले चीनिन छो, यो एक रडनीतिक बंबर सक रब मिसाइल जो सिती युद्ध को समय देही नै, रूसी बायुषेना को एक प्रमुख हिस्सा रह दे आयको सा। प्रवेश नगरी कने, निकेला मुदूरी मा पनी लक्ष भेटने शमता रहे को सा।